शिवाय नमस्तुभ्यम। कैसे हैं आप सभी? पंचमी तिथि वैशाख माह की सबसे पवित्र मानी जाती है। इस दिन किए गए कोई भी सरल से कार्य रोग मुक्ति देते हैं, कष्ट संकट पीड़ा से सदा सर्वदा के लिए मुक्ति देते हैं। गुरुजी प्रदीप मिश्रा जी का त्रिपुर सुंदरी के नाम से घर के शिवलिंग में गन्ने के रस का उपाय अगर कर लिया जाए ना तो प्रतियोगी परीक्षा, नौकरी, विवाह, संतान, रोग, कर्ज, भारी से भारी विपदा सदा सर्वदा के लिए टल जाती है और खुशियों के अंबार उस घर परिवार पर लगते हैं। तो पूर्ण रूप से गन्ने के रस का यह उपाय अपने घर के मंदिर में कर लीजिएगा, लाभ आपको होना ही है। चाहे तो महादेव के मंदिर में जाकर करें, इच्छा आपकी है। आप जानते होंगे गुरुजी प्रदीप मिश्रा जी का तुलसी में गन्ने के रस चढ़ाने का उपाय किया जाता है पंचमी तिथि पर। आपने कई भक्तजनों ने किया होगा और लाभ पाया होगा, परंतु रविवार के दिन किसी भी अवस्था में तुलसी में जल नहीं चढ़ाया जाता, इस बात का ध्यान रखें, दोष लगता है। पीपल पूजा नहीं की जाती है, इस बात का भी ध्यान रखें, यह दोष लग जो है पूर्ण कहा जाता है। रविवार के दिन कभी भी तुलसी हो गई, पीपल वृक्ष की जड़ हो गई, कभी भी उनके वृक्ष के नीचे जो है आपको जो है जल नहीं चढ़ाना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए। और साथ के साथ इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि जब एकादशी तिथि हो तब भी तुलसी माँ में जल नहीं चढ़ाया जाता। तो आप सभी को यह उपाय किसी भी स्वरूप में जो है नहीं करना है, इस बात का आप सभी ध्यान रखें। आप सभी जानते होंगे रविवार सुबह से पंचमी तिथि शुरू हो जा रही है। ऐसी स्थिति में पंचमी तिथि पर गन्ने के रस का अभिषेक, गन्ने के रस का उपाय शिवलिंग पर बहुत अधिक लाभ देने वाला माना जाता है। तो ऐसे में यह उपाय आपको करना है। यह उपाय खास तौर पर प्रत्येक कार्य की सिद्धि के लिए होगा। अभी भरपूर अवस्था में बाजार में गन्ने का रस मिल रहा है, बिना नमक का आपको गन्ने का रस लेकर आना है, ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, थोड़ा सा भी ले आएंगे दस रुपये का तो वह भी पर्याप्त रहेगा। आप सभी इस उपाय को चाहें तो सुबह करें, चाहे तो शाम करें। आप पंचांग में देख लीजिएगा, पूछ लीजिएगा, गूगल भी कर सकते हैं। सुबह आठ बजे के बाद पंचमी तिथि रविवार को शुरू हो जा रही है, तो आप सभी को करना है, ठीक है जी। स्नान इत्यादि से निवृत्त हो जाएं और लाल रंग के कपड़े पहनना रविवार के दिन शुभ माना जाता है। सूर्य नारायण भगवान को जल इत्यादि अर्पित करने के बाद आप सभी अपने घर के मंदिर में या महादेव के मंदिर में गुरु जी कहते हैं माता त्रिपुर सुंदरी का स्मरण करना है और अपना नाम गोत्र बोलना है। यह उपाय आपके सब कार्यों की सिद्धि के लिए होगा। सबसे पहले आप सभी को गोल बत्ती का घी का दीपक लगा लेना चाहिए, सभी देवी देवताओं की पूजा इत्यादि कर लेनी चाहिए। उसके बाद आप सभी को निरंतर मुख से कोई भी पूजा पाठ करते हैं तो उपाय की सिद्धता तभी होती है जब आप सभी उस कार्य के लिए प्रभु का स्मरण करते हैं। ध्यान कहीं और हो और पूजा कहीं और हो रही हो, ऐसा शुभ और श्रेष्ठ नहीं माना जाता। ऐसी स्थिति में आप सभी को जो है पूर्वाभिमुख होकर पूर्ण रूप से नाम गोत्र बोलना है। नाम गोत्र प्रत्येक व्यक्ति को पता होना चाहिए, इस बात का आप सभी ध्यान रखते हैं। गोत्र जो है सबसे श्रेष्ठ, आप सभी को यह बात पता नहीं है, बच्चे से लेकर बड़े बूढ़ों तक अपने परिवार के बुजुर्गों से पूछिए कि हमारा गोत्र क्या है, यह कई कार्यों में आपके काम आता है। तो आप सभी को नाम गोत्र का स्मरण करना है, छोटे बालक से लेकर बड़े बूढ़े अपनी सब मनोकामना के लिए कर सकते हैं। त्रिपुर सुंदरी का स्मरण करना है आप सभी को। और दो पात्र, जैसे आप सभी के पास दो गिलास हो गए या दो कलश हो गए या दो कटोरी हो गई, परंतु दो की संख्या में गुरुजी कहते हैं दो धार आपको देनी है शिवलिंग पर। त्रिपुर सुंदरी माता का स्मरण करें, नाम गोत्र बोलें और दो कटोरी की धार या दो गिलास से धार आपको अपनी मनोकामना कहकर गन्ने के रस से शिव का अभिषेक करना है। अलग अलग द्रव्यों से मेरे महादेव का अभिषेक किया जाता है, परंतु जब पंचमी तिथि आती है, त्रिपुर सुंदरी स्मरण करते हुए नाम गोत्र बोलकर दो पात्र से जो व्यक्ति कांवड़ जल का स्मरण करते हुए गुरुजी कहते हैं गन्ने के रस से दो धार अगर मेरे शिवलिंग पर समर्पित कर देता है अपनी मनोकामना कहते हुए, माता त्रिपुर सुंदरी और महादेव और समस्त शिव परिवार उसकी मनोकामना तत्काल तुरंत पूर्ण करते हैं। तो आप सभी को प्रयत्न करना है इस रविवारी पंचमी के दिन यह श्रेष्ठ उपाय आप सभी कीजिएगा। लाभ आपको किसी न किसी स्वरूप में बहुत जो है विशेष स्वरूप में मिलने वाला है। विश्वास से करें, लाभ होगा। कोई भी प्रश्न हो पूछ लीजिएगा कमेंट्स के द्वारा, सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त करेंगे। बढ़ते हैं दूसरे सरल से उपाय की तरफ। तो गन्ने के रस का उपाय तो हमने जान लिया, पंचमी तिथि पर यह लाभदायक है। अब बढ़ते हैं दूसरे उपाय की तरफ। पंचमी तिथि पर आप जानते होंगे कनेर का फूल बहुत लाभदायक माना जाता है। तो आप सभी को अपनी सभी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए कनेर का फूल लेना है। कनेर का फूल रविवार के दिन तोड़ा जा सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। वही कनेर का फूल आपको लेना है। Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए, भले ही आपके पास कनेर का फूल नहीं है तो आप शिव पर चढ़ा हुआ, गुरुजी कहते हैं शिवलिंग के आसपास कहीं तो पड़ा होगा, कनेर का फूल ले लेना है। परंतु ध्यान रहे किसी भी अवस्था में वह टूटा फूटा न हो। हमेशा मेरे महादेव को परिपूर्णता प्रिय है और जो है इसी से सिद्धता उपाय की जानी जाती है। तो आप सभी को कनेर का एक फूल ले लेना है। ध्यान रहे केतकी का फूल नहीं होना चाहिए, यह सही नहीं माना जाता, महादेव को समर्पित नहीं होता। आपको एक कनेर का फूल ले लेना है, अपने हाथ में उसे रख लेना है। रखने के बाद आप सभी को क्या करना है कि उस कनेर के फूल को पांच जगहों पर शिवलिंग में स्पर्श कराना है। सबसे पहले आप सभी को उसे जो है, जो आपने देखा होगा त्रिशूल लगा रहता है ना शिव मंदिर में, शिव जी के आसपास, शिवलिंग के आसपास त्रिशूल होता है। सबसे पहले उस त्रिशूल में आपको स्पर्श करा देना है। यह जो है विशेष तौर पर जो आपने कनेर का फूल लिया है। स्मरण करें महादेव का, Shree Shivay नमस्तुभ्यम कहें और सबसे पहले त्रिपु त्रिशूल पर स्पर्श करा दे। उसके बाद आप सभी गणेश जी महाराज के स्थान पर स्पर्श कराएं। फिर तीसरे स्थान पर कार्तिकेय जी के स्थान पर स्पर्श कराएं। चौथे स्थान पर माता अशोक सुंदरी के स्थान पर स्पर्श कराकर पांचवें स्थान पर आपको जो ऊपर से बूंद बूंद जल गिरता है ना, जिसे जलाधारी कहा जाता है, जिसमें महादेव और माता रानी की पांच कन्याएं रहती हैं, उसमें स्पर्श आपको करा देना है। ठीक है, करा दिया। सबसे पहले त्रिशूल में स्पर्श कराएं, गणेश जी महाराज, कार्तिकेय जी भगवान, माता अशोक सुंदरी और जलाधारी में, इन पंच स्थानों पर आपको स्पर्श कराकर संपूर्ण भाव से, समर्पण की भाव से अपनी मनोकामना कहते हुए आपको शिवलिंग पर इस जो है कनेर के फूल को समर्पित कर देना है।
तुरंत ही आपके रोग कट जाएंगे, संकट पीड़ा से मुक्ति मिल जाएगी और दुख दरिद्रता का अंत स्वतः ही होना आरंभ हो जाएगा। तो आप सभी को कनेर के फूल का उपाय यह पंचमी तिथि पर करके देखना है। चाहे तो प्रथम वाला उपाय करें, चाहे तो द्वितीय वाला उपाय करें, इससे लाभ आपको मिलना ही है। साथ के साथ इस महीने आपको नियम बना लेना है, अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो मिट्टी के पात्र से जल शिवलिंग पर चढ़ाना है। भले ही एक मिट्टी का दीपक हो या आप मिट्टी के कोई भी पात्र से शिवलिंग पर जलाभिषेक करने का प्रयत्न करें। यह उपाय नहीं चमत्कार है और इस वैशाख महीने में यह अनंत गुना फलों की प्राप्ति में सहायक होता है। तो आप सभी को इससे पहले भी चैनल पर वीडियोस आ चुके हैं, कृपया उन वीडियो को देखकर अपना जीवन सार्थक करें। अभी के लिए बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, इसलिए दो ही उपाय हैं। एक उपाय सरल सा चुनकर अपने लिए कीजिएगा। इन उपायों को करने से किसी को लाभ नहीं होता, बल्कि इन उपायों से जो है फ़ायदे ही फ़ायदे कहे गए हैं। न इनका पैसा लगना है, न कोई ज़्यादा समय लगना है, परंतु इनके लाभ अनगिनत हैं। तो करके देखिएगा, आपको बहुत सारा इसका सुख मिलने वाला है। जहाँ विश्वास है वहाँ मेरे महादेव है। वैशाख महीने में किए गए जल का दान, दीपदान और अन्न का दान और गौदान और भूदान, वस्त्रदान, ठंडक पहुँचाने वाली चीज़ों की महिमा कही गई है। तो जितना संभव हो इन चीज़ों का दान करने का प्रयत्न करें। महादेव आपके भाग्य की रेखाएं ऐसी प्रबल करेंगे जैसी आपने कभी सोची नहीं होंगी। तो कोशिश करें आप अपने जीवन को सुदृढ़ बनाने के लिए इन सरल से कार्य को कर सके। वीडियो उपयोगी रहती हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब।